Good morning students, welcome to e learning class. आज हमारी चौथी क्लास है। हमारा दिसंबर एग्जाम का क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो चुका है। अब हम आगे अपने सिलेबस पर आते हैं। आगे है पंद्रहवां पाठ। पाठ का नाम है Neelkanth, लेखिका है महादेवी वर्मा। इस पाठ में महादेवी वर्मा के जीव जंतुओं के प्रति प्रेम और लगाव के बारे में बताया गया है। उनके चिड़ियाघर में सभी जो जीव जंतु रहते थे वो सभी बहुत प्यार से रहते थे। इस पाठ का नाम Neelkanth एक मोर के नाम नाम पर रखा गया है। एक दिन लेखिका अपने किसी अतिथि को स्टेशन पर पहुंचाकर रास्ते में पक्षियों के बेचने वाले मियाँ की दुकान पर रुकी। बड़े मियाँ ने उनसे कहा कि शंकरगढ़ से एक चिड़ी मार आया था, वो दो मोर के बच्चों को लाया है, उनमें एक एक मोर है और एक मोरनी है, आप उन्हें ले जाइए, नहीं तो कोई मोर मारने वाला उन्हें ले जाएगा। लेखिका ने उन दोनों को पैंतीस रुपये में पिंजरे समेत खरीद लिया। जब लेखिका उन दोनों पक्षियों को लेकर घर पहुंची तो सबने उनसे कहा कि आप तो तीतरों को ले आई हैं, दुकानदार ने आपको ठग लिया है। लेखिका को उनकी ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। वे दोनों पक्षियों को अपने कमरे में ले गई और दोनों पक्षियों के दोनों पक्षियों से उनके कमरे में, दोनों जो पक्षी थे वो उनके पक्ष कमरे में घूमने लगे। कुछ दिनों में वे दोनों लेखिका से इतने घुल मिल गए थे कि वे अपनी छोटी छोटी हरकतों से उनका ध्यान अपनी ओर खींचते रहते थे। वो दोनों कभी लेखिका की कुर्सी पर चढ़ते तो कभी मेज पर। इसी तरह वो उसके पूरे कमरे में घूमते रहते थे। वो ये मौका देखते थे कि वो कब कमरे से बाहर निकलें, लेकिन लेखिका अपने कमरे का हमेशा दरवाज़ा लगा कर रखती थी ताकि वो कमरे से बाहर ना जा पाएं। उन्होंने लेखिका के कचरा डालने की टोकरी को ही अपना नया बसेरा बना लिया था। फिर लेखिका उन दोनों को पक्षियों वाले बड़े जाली घर में पहुंचा देती है। इन दोनों वहाँ पक्षियों को वहाँ मौजूद पाकर जो और पक्षी थे वो उन दोनों को बहुत ध्यान से देखने लगते हैं, उनका निरीक्षण करने लगते हैं। जो कबूतर के और बच्चे होते हैं वो कभी दूर से खड़े होकर देखते हैं, जो खरगोश के बच्चे होते हैं वो कभी उसके आगे पीछे दौड़कर उछल कूद करने लगते हैं। वो सभी बहुत खुश होते हैं। उनके घर में दो परिवार, उनके परिवार में दो सदस्य और आकर जुड़ जाते हैं तो सभी बहुत प्यार से रहने लगते हैं और बहुत खुश होते हैं। धीरे धीरे उनके ये सभी बड़े होने लगते हैं। जो मोर के बच्चे होते, मोर और मोरनी होते हैं वो बड़े होने लगते हैं। मोर के सिर की जो कलंगी होती है वो थोड़ी बड़ी होने लगती है, चमकदार हो जाती है, चोंच पहले की अपेक्षा तीखी होने लगती है। मोर की आंखों में नीली आभा चमकने लगी थी। मोर की गर्दन लंबी और सुंदर थी। मोर द्वारा अपनी लंबी गर्दन का उपयोग करना सबको बहुत अच्छा लगता था। दूसरी ओर मोरनी का विकास भी हो रहा था, किंतु मोरनी का सौंदर्य इतना आकर्षक नहीं था जितना कि मोर का था। मोर की नीली चमकदार गर्दन होने के कारण मोर का नाम Neelkanth रखा गया।
और जो मोरनी थी वो मोर के साथ हमेशा उसकी छाया की तरह रहती थी, इसीलिए उसका नाम राधा रखा गया। देखते ही देखते मोर जवान हो गया, लेखिका चिड़ियाघर का स्वामी बन गया, लेकिन वो अपने आप ही चिड़ियाघर का स्वामी बन गया था, यानी वो सभी को अपने निरीक्षण में रखता था, सभी के ऊपर अपनी नज़र रखता था, सभी को अपनी देख रेख में रखता था। चिड़ियाघर के सभी पक्षी उसकी देख रेख में काम करते थे। जब कोई मोर की बात को नहीं मानता था तो मोर उसे अपनी चोंच के प्रहार से दंड देता था। मोर सभी पक्षियों से स्नेह करता था तथा सबकी रक्षा भी करता था। एक बार एक सांप ने खरगोश के बच्चे को पकड़ लिया था तथा उसे निगलने का प्रयास कर रहा था। खरगोश के बच्चे की धीमी आवाज़ को भी मोर के तेज कानों ने सुन लिया था। उसने तुरंत सांप को, तुरंत सांप के फन को अपने पंजों में दबाकर उस पर अपनी चोंच, तेज चोंच से उस पर प्रहार किया और जो वो सांप था उसे जख्मी कर दिया, उसे उसके दो टुकड़े कर दिए और इस प्रकार मोर के, मोर ने खरगोश के बच्चे को उसके मुँह से बचा लिया। बाहर निकलते ही खरगोश का जो बच्चा था वो बेहोश हो गया। Neelkanth ने सांप के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे, जबकि मोरनी ने मोर की कोई सहायता नहीं की थी, किंतु उसने अपनी आवाज़ से पूरे घर में इस घटना की सूचना दे दी थी। जब तक घर के लोग वहाँ पहुँचते सांप मर चुका था। Neelkanth खरगोश के बच्चे को अपने पंखों की गर्मी पहुँचा रहा था। Neelkanth उस रात उस खरगोश के बच्चे के पास ही बैठा रहा। इस घटना को देखकर लेखिका ने सोचा कि कार्तिकेय ने अपनी सवारी मोर को ही क्यों चुना है, जरूर उसके अच्छे स्वभाव के कारण। मोर एक कलाप्रिय एवं साहसी पक्षी है। वो बाज और चील की भांति हिंसक नहीं होता। वसंत ऋतु और वर्षा ऋतु Neelkanth और राधा के प्रिय ऋतु थी। वो इन ऋतुओं में बहुत अपने आप को आनंद लेते थे। मेघों के आने से पहले ही हवा की सुजल आहट पा लेते थे। वर्षा ऋतु में Neelkanth द्वारा पंखों को फैलाकर नृत्य करना उसे बहुत पसंद था। वर्षा की वर्षा की गति के साथ साथ Neelkanth ने नृत्य की गति भी बढ़ जाती थी। वो और तेज तेज नाचता था। राधा भले ही Neelkanth की भांति सुंदर ना नाच सकती हो, लेकिन वो फिर भी Neelkanth के साथ नाचती थी, उसका पूरा साथ देती थी। Neelkanth और राधा का प्रेम सहचर्य का प्रेम था, यानी वो एक दोनों से बहुत अपने एक दूसरे से बहुत प्रेम करते थे, एक दूसरे के साथ रहते थे। किंतु कुब्जा के आने से उनका ये प्रेम अधिक देर तक नहीं चल सका। हुआ ये कि एक दिन लेखिका नखास कोने से निकले तो बड़े मियाँ ने उनकी कार को रोक लिया। उन्हें एक मोरनी दिखाई जिसके पंख और जिसके पंजे टूटे हुए थे। उसने बताया कि चिड़ीमार ने उसे उसने चिड़ीमार ने उसके साथ ऐसा किया है। लेखिका ने उसे सात रुपए में खरीद लिया, उसका इलाज करा और उसे शीघ्र ही ठीक कर दिया। लेखिका ने इसका नाम कुब्जा रख दिया। कुब्जा अन्य पक्षियों की भांति सबसे मिलकर नहीं रहती थी। उसका कोई दोस्त नहीं था वहाँ पर, वो किसी के साथ रहना पसंद नहीं करती थी। वो हमेशा Neelkanth के साथ रहना चाहती थी। जब भी वो राधा को Neelkanth के साथ देखती थी तो उसे नील राधा को मारने के लिए वो उस पर आक्रमण करने के लिए चल करने का प्रयास करती थी। उसने एक बार तो राधा को पंजों, राधा के पंख और कलंगी को नोच डाला था। राधा ने दो अंडे दिए थे, लेकिन जो कुब्जा होती है वो उन्हें भी चोंच मारकर अपने प्रहार से तोड़ देती है। वो किसी को भी Neelkanth के पास नहीं आने देती है, लेकिन जो Neelkanth होता है वो राधा से दूर होने पर बहुत दुखी हो जाता है, बिल्कुल शांत हो जाता है। वो एक ही जगह पर रहता है, ना कुछ खाता है ना पीता है, किसी के साथ नहीं रहता है, वो बहुत परेशान हो जाता है। लेकिन जब वो देखता है कि कुब्जा ने राधा के अंडों को भी मार दिया है तो वो इस घटना से और ज़्यादा दुखी हो जाता है। राधा से अलग रहने के कारण Neelkanth बहुत ज़्यादा उदास हो गया, निराश हो गया। कई बार तो वो जाली घर से भाग भी गया। कई बार वो निराश होकर आम की शाखाओं पर छिपकर भूखा प्यासा बैठा रहता। वो Neelkanth की आंखों में शून्यता बनी रहती थी। लेखिका सोचती थी कि समय आने पर सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन क्या होता है, जो Neelkanth होता है वो बहुत ज़्यादा दुखी रहता है। लेखिका एक दिन देखती है कि Neelkanth धरती पर पंख फैलाकर बैठा हुआ था। लेखिका के पुकारने पर भी Neelkanth हिला डुला नहीं, उसने कुछ भी नहीं कहा ना बोला। वास्तव में वो मर चुका था। लेखिका ने उसे अपनी शाख अपनी शॉल में लपेटकर गंगा नदी में प्रवाहित कर दिया, उसका अंतिम संस्कार कर दिया। राधा Neelkanth की मृत्यु के पश्चात उसका इंतजार करती रही। मेघों के छा जाने पर वह उसे तेज आवाज में पुकारने लगती। कुब्जा भी Neelkanth को ढूंढती रहती। जालीघर का दरवाजा खुलते ही वह आम, अशोक, कचनार आदि के पेड़ों पर उसे ढूंढती थी। एक दिन कुब्जा आम की शाखाओं में से नीचे उतरी तो उसके सामने कजली कुतिया ने उसकी जो लड़ाई है वो कजली से हो जाती है। उसने कजली की पीठ पर अपनी चोंच मार दी, क्योंकि उसका स्वभाव ऐसा था। जो कुब्जा थी वो तो सब पर आक्रमण करती थी, उसका स्वभाव ऐसा था। उसने अपने स्वभाव के कारण कजली पर भी प्रहार किया। कजली ने दो दांत उसकी गर्दन पर गाड़ दी और तभी उसकी जीवन जो लीला थी वो वही समाप्त हो जाती है, यानी तभी कुब्जा होती है वो मर जाती है। इस प्रकार लेखिका ने इस पाठ में तीन पक्षियों की प्रमुख विशेषताओं का जीवन वर्णन किया है। मोर, मोरनी, मोर का नाम था Neelkanth, राधा और कुब्जा। जो कुब्जा के आने पर राधा और Neelkanth का जो प्रेम होता है वो समाप्त हो जाता है। तो बेटा ये हमारा पार्ट था, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट था, बहुत अच्छा पार्ट था। आपको इसकी स्टोरी अच्छे से लर्न करनी है, आपको पता होना चाहिए स्टोरी में हुआ क्या था, आपको खुद भी पढ़ना है और सुनना भी है। अब हम मिलेंगे अपनी अगली क्लास में।